Michael Jackson एक ऐसी शख्सियत है जिनको इंट्रोड्यूस करने के लिए शब्द कम पड़ेंगे। शायद ही कोई ऐसा होगा जो जैक्सन के बारे में नहीं जानता होगा। म्यूज़िक में पॉप को एक अलग लेवल पर पहुँचाने वाले जैक्सन एक सिंगर और एक यूनिक डांसर स्टाइल के लिए जाने जाते थे। 29 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन को एक क्रेन ऑपरेटर के घर जन्मे माइकल अपने भाई बहनों में सातवें नंबर पर थे। म्यूज़िक जैक्सन के खून में था, क्योंकि उनके पिता क्रेन ऑपरेटर तो थे, लेकिन वो वहाँ के एक लोकल बैंड फाल्कन में गिटार बजाते थे। उनकी माँ भी म्यूज़िक लवर थी, जिन्होंने उन्हें सिंगिंग सिखाई। जैक्सन ने पाँच साल की उम्र से ही अपने चार भाइयों के साथ स्टेज पर परफॉर्मेंस देना शुरू कर दिया था। उसके बाद वो लॉस एंजलिस में रहने चले गए, जहाँ अपने यूनिक डांस की वजह से वो कम उम्र में ही फ़ेमस हो गए थे। बचपन की बात करें तो Michael Jackson का बचपन दूसरे बच्चों की तरह बिल्कुल नहीं था। एक किस्सा माइकल ने खुद बताया था कि उनके पिता माइकल के रिहर्सल के दौरान बेल्ट लेकर खड़े रहे थे, क्योंकि वो उन्हें यह सब करने के लिए परमिशन नहीं देते थे। इसी वजह से उनका बचपन पिता के डर के बीच गुजरा। माइकल जब ओपरा विनफ्रे शो में आए थे, तब उन्होंने बताया कि पढ़ाई के बाद माइकल जब रिकॉर्डिंग्स के लिए जाते थे तो पास में एक पार्क में खेलते बच्चों को देखकर वो काफ़ी परेशान हो जाते थे, क्योंकि जिस उम्र में उन्हें खेलना था, उस उम्र में माइकल अपने करियर को बनाने में लगे लग गए थे। उन्नीस सौ उनहत्तर में सिर्फ़ 11 साल की उम्र में माइकल ने अपना पहला song I want you back निकाला, जो बहुत ही साबित हुआ और माइकल को उस सॉन्ग से बचपन में ही शुरुआत मिल गई थी और यही माइकल की लाइफ का टर्निंग पॉइंट था। इसके बाद 1970 में the love you save and it will be there release हुए, जिसे लोगों ने बहुत पसंद किया। 1975 में माइकल एपिक रिकॉर्ड्स से जुड़ गए और अपने बैंड का नाम जैक्सन फाइव से बदलकर जैक्सन कर दिया। उन्नीस सौ उनासी में माइकल की पहली solo album off the wall आई, जिसने पिछले सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए। दुनिया भर में उस एल्बम की सात मिलियन से ज़्यादा कॉपीज बिकी और माइकल को किंग बनने के और भी करीब ले गई। फिर उन्नीस सौ बयासी में माइकल की थ्रिलर आई, जो आज तक की सबसे हिट एल्बम में से एक है, जिसने 11 में से 8 ग्रैमी अवार्ड जीते, जो म्यूज़िक का सबसे बड़ा अवार्ड है और 20 प्लैटिनम सर्टिफिकेट भी जीते, जिसके चलते उन्हें किंग ऑफ़ पॉप नाम से बुलाया जाने लगा। उन्नीस सौ इक्यानवे में आई एल्बम डेंजरस उस साल की नंबर वन एल्बम रही, जिसकी वर्ल्ड वाइड 20 मिलियन कॉपीज बिकी। बहुत से लोग मानते हैं कि माइकल को अपना काला रंग पसंद नहीं था, इसीलिए उन्होंने सर्जरी करवाकर अपना रंग बदल दिया। लेकिन असल में उनको विटिलिगो नाम की स्किन की एक बीमारी थी, उसकी वजह से उन्होंने ऐसा किया था। माइकल की लाइफ बचपन में काम करने में निकली, इसीलिए वो अपना खाली समय बच्चों के साथ ही बिताते थे। लेकिन उन्नीस सौ चौरानवे में उनके यहाँ रुके एक बच्चे के घर वालों ने माइकल पर चाइल्ड अब्यूज का आरोप लगाया, जिसके चलते माइकल को उस बच्चे के घर वालों को केस सेटलमेंट के लिए 25 मिलियन डॉलर्स देने पड़े। और उस इंसिडेंट की वजह से माइकल पर कैरेक्टर, माइकल के कैरेक्टर पर एक धब्बा सा लग गया। उन्नीस सौ तिरानवे में उन्होंने एल्विस प्रिस्ले की बेटी से शादी की, जो एक साल बाद टूट गई। फिर उन्नीस सौ सत्तानवे में उन्होंने फिर से दूसरी शादी की। माइकल पीटर पैन नाम के एक कार्टून से इतने प्रभावित थे कि वो अपने आप को पीटर पैन ही मानते थे, जो नेवरलैंड नाम की एक जगह पर रहता था। इसीलिए उन्होंने सत्ताईस सत्ताईस सौ एकड़ की एक जगह खरीदी और उसका नाम नेवरलैंड रैंच रैंच रख दिया। वो एक नेचर लवर भी थे और उन्होंने नेवरलैंड के जंगल में ही नेचर नाम का एक सॉन्ग भी लिखा, जिसमें नेचर के लिए प्यारी बातें सामने आती है। 2006 में उनको बैंक लोन की वजह से नेवरलैंड छोड़ना पड़ा और उसी डेट की वजह से उन्होंने 2009 में दुनिया भर की 10 जगहों पर कॉन्सर्ट करने का सोचा, जिससे उनको लोन चुकाने के लिए पैसे मिल जाए। उनका पहला शो लंदन में होने वाला था, लेकिन उस शो के 20 दिन पहले अचानक कार्डियक अरेस्ट की वजह से माइकल की मौत हो गई। वो इतने फेमस थे कि उनकी मौत के बाद 7 जुलाई 2009 को माइकल जैक्सन मेमोरियल ऑर्गेनाइज हुआ था, जिसमें 16 लाख से ज़्यादा टिकट बिके। काइंडनेस की बात की जाए तो माइकल जैक्सन एक बार पेप्सी का विज्ञापन कर रहे थे, उसी दौरान उस सेट पर आग लग गई, जिससे माइकल के सिर के बाल जल गए। लेकिन सिचुएशन को कंट्रोल में रखते हुए माइकल ने सेट पर आग से हुए नुकसान को देने की बात की और वहाँ लोगों का दिल जीत लिया। माइकल जैक्सन की सिंगिंग और डांस आज भी उतना ही फेमस है जितना पहले था। उनके जितना फेमस सिंगर और डांसर शायद ही दुनिया में कोई हुआ होगा। उनकी लाइफ से हमें ये ज़रूर सीखने को मिलता है कि मुश्किलें तो हर बड़े इंसान की लाइफ में आती है, लेकिन उन मुश्किलों के बाद भी अपने लेवल को बरकरार रखने का काम माइकल ने कर दिखाया था। The greatest education in the world is watching the masters at work. Michael Jackson.